नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। देखिए, जैसे कि अपना क्वार्टर थ्री रिजल्ट की सीरीज चल रही है, तो उसके अंदर trident का शेयर का आज रिजल्ट आया क्वार्टर थ्री का। तो रिजल्ट के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। देखिए, trident ने ना एक trident लिमिटेड एक ऐसा शेयर बना है लास्ट एक साल के अंदर जिसने अब हर किसी को MultibaggarShare बना दिया है। अगर आपके पास अच्छा एक MultibaggarShare निकला है एक तरह से, और अभी भी ये MultibaggarShare बनने को है, आगे भी चल के MultibaggarShare रिटर्न देगा ही आगे शेयर चल के, क्योंकि जिस तरह से ये मूवमेंट करा, जिस तरह से कंपनी हर क्वार्टर प्रॉफिट और सेल में इजाफा दिखा रही है, उस तरह से इस कंपनी की मूवमेंट तेजी से देखने को मिल रही है। कहाँ तेरह चौदह रुपये ट्रेड करता था, कहाँ सत्तर रुपये भी हाई मार के चला गया। और मैंने सत्तर तक के लेवल दिए थे, मैंने समय समय पर आपको तीन बार कॉल दिए। मैंने उस टाइम भी कॉल दिया था जब ये तेरह रुपये कॉल चल रहा था, जब मैंने पचास रुपये का टारगेट दिया था, जब मेरे पचास रुपये के आप लोगों ने क्वेश्चन किया था कैसे होगा। बट फंडामेंटल किसी कंपनी का अच्छा होना और कंपनी की ग्रोथ दिख रही है आपको, तो कंपनी ग्रोथ है तो डेफिनेटली उस शेयर को बाय करके भूल जाइए। trident एक ऐसा ही शेयर है, trident आने वाले टाइम पे एक अच्छे MultibaggarShare का रूप लेकर अच्छा लार्ज कैप के रूप में trident काम कर रहा होगा इस टाइम पे मार्केट के अंदर। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, आज है अट्ठारह जनवरी और शाम के सात बज के पैंतीस मिनट हो रहा है, मार्केट ऑफ है, कल मार्केट ओपन होगा तो trident के अंदर आपको सर्किट फिर से लगता हुआ नजर आएगा। तो चलिए देखते हैं कैसा रहा trident का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, उसके बारे में बात करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए trident के बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन तो करने की जरूरत तो है नहीं, टेक्सटाइल कंपनी है। तो चलिए चलते सीधा मोटा मोटा इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कब आया था। देखिए आज अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस इसका रिजल्ट का आउटकम निकल के आया था। तीन बजे करीब मार्केट बंद होने के बाद पूरा रिजल्ट निकल के आया और रिजल्ट का मार्केट आउटकम निकल, क्योंकि बहुत से लोग मान रहे थे कि इसका रिजल्ट आज बार नेगेटिव आ सकता है, मगर फिर से इस कंपनी ने अपने रिजल्ट लाकर सबको चौंका दिया। तो चलिए शेयर के अंदर कैसा रहा इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट वो समझते हैं। देखिए कंपनी ने कोई डिविडेंड डील नहीं दी है इस बार, बाकी कंपनी ने अच्छे रिजल्ट घोषित करें, आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ। चलिए समझते हैं पहले इसका मार्केट कैप कितना हो गया आज की डेट में। तो Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है। आज ये पाँच परसेंट गिरावट के साथ ये बंद हुआ आज की डेट में। तो इसका मार्केट कैप हो गया आज बत्तीस हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ का मार्केट कैप हो गया। स्टॉक पी पचास का चल रहा है, स्टॉक आर ओ सी इसका दस परसेंट हो गया और बुक वैल्यू सात रुपये की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी दस परसेंट, दस, टेन पॉइंट फाइव परसेंट की है और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया zero point fifty six percent face value इसकी एक रुपये की है। अब इसके अंदर पॉजिटिव साइन क्या है, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा खत्म कर चुकी है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छा दे रही है और कंपनी ने अपने डिविडेंड पे आउट मेंटेन रखा है, forty nine point thirty two percent का मेंटेन भी रखा है। अब देखिए इसके अंदर और क्या, देखिए दिसंबर क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया तो इनकी टोटल सेल ये लैक्स के अंदर आया इनका रिजल्ट। तो टोटल सेल हुई है इनकी एक हज़ार नौ सौ अट्ठावन लाख के टोटल सेल हुई है इस क्वार्टर में और एक्सपेंस हुआ है इनका एक हज़ार पाँच सौ पचपन लाख का एक्सपेंस हुआ है और ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको चार सौ तीन लाख का। तो सेम प्रॉफिट यानी कि लास्ट क्वार्टर इनकी सेल थी एक, एक हज़ार छः सौ तिरसठ लाख की, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार नौ सौ अट्ठावन लाख की। एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिल रही है, बाकी प्रॉफिट सेम देखने को मिल रहा है इस क्वार्टर लास्ट क्वार्टर में। इस क्वार्टर में ऑपरेशन प्रॉफिट है 403, तो लास्ट क्वार्टर में भी 403 था, तो प्रॉफिट में कोई बड़ा फेरबदल नहीं देखने को मिला है। और देखिए नेट प्रॉफिट में बदलाव है, थोड़ा सा कमी देखने को मिला क्वार्टर क्वार्टर वाइज। तो देखिए नेट प्रॉफिट इस, इस बार आया है 209 और लास्ट क्वार्टर था दो सौ उनतीस। तो देखिए नेट प्रॉफिट में थोड़ी सी यानी 20 लाख के गिरावट देखने को मिली अपन को। तो इस क्वार्टर में इसका प्रॉफिट आया है 209 और लास्ट में था दो सौ उनतीस। तो ईपीएस में भी बड़ गिरावट देखने मिली आपको चार चार पॉइंट की। देखिए लास्ट क्वार्टर इस क्वार्टर में आया जीरो पॉइंट फोर्टी वन, तो लास्ट में था जीरो पॉइंट फोर्टी वन। अब ईयर ईयर वाइज कंपैरिजन करेंगे तो लास्ट ईयर सेल थी एक हज़ार दो सौ नब्बे, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार नौ सौ अट्ठावन। तो ईयर ईयर वाइज सेल में इजाफा देखने को मिला आपको, सात सौ लाख के सेल का इजाफा देखने को मिला मोटा मोटा। और प्रॉफिट में भी फिफ्टी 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 वन का यानी सेल में हमें फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ देखने को मिली हमारे को, और प्रॉफिट भी हमें इतना ही देखने को मिला। देखिए प्रॉफिट है इस लास्ट ईयर प्रॉफिट आया था दो सौ अड़तीस, वो बढ़ के हुआ चार सौ तीन। तो ईयर ईयर वाइज प्रॉफिट में ग्रोथ देखने को मिली हमारे को। तो नेट प्रॉफिट है लास्ट ईयर एक सौ छः लाख एक सौ साठ लाख का, वो बढ़ के हुआ दो सौ, यानी फोर्टी परसेंट नेट प्रॉफिट में इजाफा देखने को मिला। अब ईपीएस की बात करते हैं तो ईपीएस था जीरो पॉइंट थर्टी वन, वो बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट टेन परसेंट का इजाफा देखने को मिला है ईपीएस के अंदर। तो कहानी ये है कि इसका जो क्वार्टर थ्री का चल रहा है ये भी काफ़ी अच्छा है, सेल में इजाफा देखने को मिला है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज सेल में अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला है, और ईयर ईयर वाइज इसकी 42 के आसपास सेल में इजाफा देखने को मिला हमारे को। तो मेन क्या है, जब भी मैं आपको कहता हूँ किसी भी कंपनी की उसकी सेल ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है, बाकी प्रॉफिट ऊपर नीचे चल रहा है, प्रॉफिट भी ज़्यादा मार्जिन नहीं है, इतना मार्जिन निकले इस वाले होता है, इग्नोर कर सकते हैं हम इस मार्जिन को, बट रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। इस कल से अपर सर्किट लगेंगे। अब जो टारगेट बताऊंगा डेफिनेट गांठ बांध के रखिए, ये टारगेट आपको एक से डेढ़ महीने डेफिनेटली देखने को मिलेंगे जो मैं आपको टारगेट बताने वाला हूँ। क्योंकि जब भी मैंने इसमें कॉल दिया, क्योंकि इसका फंडामेंटल जो अच्छे है ना, तो इसकी जो आउटकम निकल के आती है रियली इस शेयर ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं अभी तक और आगे भी ये फ्यूचर में देता रहेगा। अगर आपके पास है तो इसे प्लीज़ होल्ड रखिए। अब चलते हैं इसके अंदर और क्या पॉजिटिव साइन निकले, थोड़ा इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं इसकी इस बार की। तो देखिए इस बार की शेयर होल्डिंग में पैटर्न में थोड़ा फेरबदल देखने को मिला है। तो प्रमोटर की होल्डिंग इस बार पहले थी तिहत्तर पॉइंट जीरो टू, वो घट के हो गई इस क्वार्टर में बहत्तर पॉइंट चौरानवे। तो इसमें D I F I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। Last quarter F I S की होल्डिंग ने दो टू पॉइंट चौदह वो बढ़ के हुई है टू पॉइंट फोर्टी एट। और डी I S की होल्डिंग भी बढ़ी इस बार जीरो पॉइंट जीरो वन से बढ़ के हुई जीरो पॉइंट जीरो टू हो गई। और गवर्नमेंट की होल्डिंग भी बढ़ी इसमें जीरो पॉइंट नाइन्टी टू से बढ़ के one zero one point ninety one point eighty seven. Promoter भी है होल्डिंग, इसने एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई और गवर्नमेंट ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई। तो सबसे अच्छा इंडिकेशन क्या देखने को मिला है इसमें, तीन लोगों ने अच्छी खासी होल्डिंग बढ़ाई है, गवर्नमेंट ने, एफ I S ने, डी I S ने। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है हमारे को। अदर के होल्डिंग भी इसमें डिक्रीज हुई है, वन पॉइंट एटी टू हुई है। और बाकी देखिए इस क्वार्टर में होल्डिंग बढ़ने का मतलब है अगर प्रमोटर, एफ I S और गवर्नमेंट इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कोई वजह होगी इन्वेस्ट करने की। देखिए ऐसे शेयरों को हमें अपने पोर्टफोलियो में जरूर ऐड रखने चाहिए और लॉन्ग टर्म के विजन के साथ इन शेयरों के साथ हमें चलना चाहिए। trident एक ऐसा शेयर है जो आपको लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न देगा, ये गारंटी है इसके अच्छे रिटर्न देगा देगा शेयर, जो कि हर क्वार्टर कंपनी रिजल्ट अच्छे अनाउंसमेंट दे रही है और कंपनी का काम भी अच्छा है ना, कंपनी का वेंचर काफ़ी चीज़ों में, टेक्सटाइल के साथ साथ और भी वेंचर है तो काफ़ी अच्छा है, इंटरनेशनल वर्क इनका काफ़ी अच्छा। तो बाकी मोरल द स्टोरी ये है कि इसका जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है वो काफ़ी अल्टीमेट आया है। इस बार भी सेल में अच्छी खासा बढ़त देखने को मिली है, सेल में मेन इजाफा देखने वाला सेल में हमारे को। तो सेल हमारी इंपॉर्टेंट हो रही है, किसी भी कंपनी की सेल होगी तो वो अपना रेवेन्यू अच्छा जनरेट करेगी तो प्रॉफिट भी करेगी, प्रॉफिट अच्छा करेगी तो कर्जा भी अपने कम करेगी और अपना बिजनेस भी एक्सपेंड करेगी। तो बेसिक ये है कि देखिए एफ I D S सबने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, सेल में इजाफा देखने को मिला। अब देखिए आज के दिन में हुआ क्या इसके अंदर, तो आज ये पाँच परसेंट की गिरावट के साथ ये बंद हुआ है, क्योंकि सबको लग रहा था अनुमान से खराब आएंगे शेयर, तो डेफिनेटली लगा था थोड़ा बहुत खराब नहीं है, खराब नहीं कहेंगे ऐसे रिजल्ट को, बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो आज ओपन होता सत्तर रुपये पे, देखिए मैंने टारगेट था सत्तर का, तो सत्तर का हाई भी मार के गया आज ये सत्तर पॉइंट पैंतीस पैसे का, और लो है इसका चौंसठ रुपये साठ पैसे का आज के दिन का, और आज के ही लो मार के बंद हुआ है, और फिफ्टी टू हाई मारा इसने आज फिर से अपना, और फिफ्टी टू इसका बारह रुपये सत्तर पैसे का। पाँच दिन के अंदर भी इसने नौ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, वन मंथ के अंदर भी इसने अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, सिक्स मंथ के अंदर भी इसने छियासठ दो सौ छियासठ परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर तक उन्नीस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में इसने। अब देखिए इसके अंदर और क्या चल रहा है, इसके अंदर देखते हैं इसके चार्ट के अंदर, तो चार्ट तो एक नई टेरिटरी में चल ही रहा है अभी तक, ये लाइफ टाइम हाई पे चल रहा है, चार्ट में कोई इंडिकेशन नहीं है। देखिए यहाँ से अब मुझे लगता है यहाँ से आपको एक से डेढ़ महीने का होल्डिंग रखी है, इसे सौ रुपये के टारगेट आपको ईजिली दिख जाएंगे। तीन डिजिट के लिए शेयर अब तैयार हो चुका है। देखिए लास्ट क्वार्टर का जब रिजल्ट आया था, जब शेयर कितने पे चल रहा था, बीस तीस रुपये चल रहा, तीस चालीस के आसपास चल रहा था, तो आज देखिए डबल हो गया है। तो यहाँ से तीस रुपये की मूव ईजी कर ले, कर जाएगा। तो यहाँ से जो पहला टारगेट है अस्सी का, दूसरा टारगेट नब्बे का, तीसरा टारगेट सौ रुपये का। सौ रुपये का टारगेट आपको ईजी दिख जाएंगे एक से डेढ़ महीने के अंदर, क्योंकि रिजल्ट काफ़ी अच्छा, इंडिकेशन काफ़ी अच्छे हैं, कोई गिरावट का इंडिकेशन है। कल से अपर सर्किट लगना डेफिनेटली शेयर के अंदर होता है, आपको मौका मिलता है तो बाय करिए और पैसे सब बने रहिए, सौ रुपये तक के लेवल तैयार करेगा। अब तीन, तीन डिजिट में जाने के लिए शेयर बेताबी से बे, बेताबी से बेकरार है, अब तीन डिजिट में शेयर जाने को तैयार बैठा हुआ है, जिस तरह से इसके रिजल्ट आ रहे हैं। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.